Pradeep Giri academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं दोस्तों discrete structure and graph theory के MOST IMPORTANT QUESTIONS। दोस्तों अब लगभग हमारे पेपर्स को बहुत ही कम टाइम बचा है, तो आपका अब फोकस पूरा का पूरा पेपर पे लग जाना चाहिए, क्योंकि ऑलमोस्ट आज चार तारीख हो चुका है। और ये तो चलो डिस्क्रीट का पार्ट, मैथ्स का अपना क्रैश कोर्स भी पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया, बस दो डिपार्टमेंट के क्रैश कोर्स के एक एक लेसन बाकी है, बाकी कॉम्स, IT, AIML सबका पूरा का पूरा पार्ट हमने कंप्लीट कर दिया है। तो आप जाके कोर्सेस लेके बहुत ही अच्छे से पढ़ सकते हो। अगर आपको डिस्क्रीट भी कवर करना है तो आप जाके डिस्क्रीट भी हमारा कोर्स लेके बहुत ही अच्छे से अपने सिलेबस को कवर कर सकते हो। यहाँ पे मैं देने जा रहा हूँ दोस्तों MOST IMPORTANT QUESTIONS। जैसे अगर मैं बात करूँ लॉजिक का, तो लॉजिक के अंदर देखो सबसे पहले कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको करना ही होगा, तो जाके आपका पूरा का पूरा सम सॉल्व होगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं जहां पे टॉटोलॉजी वाला क्वेश्चन आता है, एक सेकेंड ना, उसके पहले आप सिंबॉलिक कर लो, सबके सिंबॉलिक फॉर्म आपको पता होने चाहिए। ये इसके ऊपर कोई क्वेश्चन आने के चांसेस मतलब कभी कभार हो सकता है कि आपको कोई पार्ट बोले, पर इसके ऊपर ज्यादा चांसेस नहीं रहता। नेक्स्ट इसी के ऊपर दोस्तों टॉटोलॉजी, कॉन्ट्राडिक्शन एंड कॉन्टिंजेंसी, ये वाला पार्ट आपको इसके ऊपर आ सकता है, जिसके ऊपर कभी कभार प्रूफ करने के लिए आएगा, और इसमें इक्विवेलेंस वाला पार्ट भी पूछा जा सकता है। और दोस्तों साथ में इसके अंदर अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है दोस्तों मैथमेटिकल इंडक्शन। प्लीज याद रखना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो भाई करके ही जाना है, ये चीज का ध्यान रखना। तो अगर आप इतना टॉपिक इसके अंदर कवर कर ले रहे हो तो बहुत अच्छे से आपकी चीजें हो जा रही है। अब नेक्स्ट बात आता है कि सर अब रिलेशन में क्या करें, तो अगर मैं बात करूं नेक्स्ट है रिलेशन एंड फंक्शन। तो रिलेशन एंड फंक्शन मैंने बहुत ही अच्छे से यूट्यूब के ऊपर भी कवर करा है और एप्लीकेशन पे तो और अच्छे से और एग्जांपल के साथ कवर करा है। इसके अंदर आपको आ, सबसे पहले क्या कवर करना चाहिए दोस्तों, हाँ यहाँ पे आपको आ, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों इक्विवेलेंस, रिलेशन, देन नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे वर्सल अल्गोरिथम। और नेक्स्ट दोस्तों अगर मैं बात करूं तो छोटे मोटे टॉपिक अगर आप क्लोजर वाला, क्लोजर वाला तो वैसे भी हो जाएगा, तो बस ये अगर कम से कम ये दो टॉपिक और रिप्रेजेंटेशन ऑफ मैट्रिक्स, तो देखो आपको पता होना चाहिए कि मुझे कौन से क्वेश्चंस पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। ये क्वेश्चंस अगर आप कवर कर ले रहे हो, अगर मैं नेक्स्ट आगे की बात करूं तो आप देखो आगे आपको कौन से क्वेश्चन पे फोकस करना चाहिए। अगर मैं बात करूं पोस्ट फंक्शन में, तो फंक्शन के अंदर आपको क्या कवर करना चाहिए दोस्तों, जिसके ऊपर लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फंक्शन के अंदर अगर मैं बात करूं तो जो सबसे ज्यादा फेमस क्वेश्चन है दोस्तों वह है कंपोजिट फंक्शन, जिसको हम कंपोजिशन ऑफ फंक्शन भी बोलते हैं, कंपोजिट फंक्शन।
इसके ऊपर आपका क्वेश्चन बनना चाहिए। एंड दोस्तों अगर मैं बात करूं इसके बाद नेक्स्ट है हमारा जो टॉपिक है दोस्तों पोसेट एंड लैटिस। अब पोसेट एंड लैटिस का जो हमारा टॉपिक है इसके अंदर आपको क्या कवर करना चाहिए दोस्तों, इसके अंदर जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको पता है दोस्तों, पार्शियल ऑर्डर रिलेशन। मतलब सबसे पहले देखो ये वाला टॉपिक अगर आप कवर कर रहे हो, पोसेट तो करना ही है। हैश डायग्राम मैंने ना बहुत अच्छे से एप्लीकेशन में बहुत सारे एग्जाम्पल के साथ कवर, कवर कराया है, तो अगर आपको कवर करना है तो कर सकते हो। और दोस्तों इसके बाद लैटिस भी हमने कवर किया है, तो लैटिस से एक बेसिक टॉपिक आप कवर कर सकते हो, बट कम से कम ये दो तो करना ही है, ये ध्यान रखना। और लैटिस में मतलब बेसिक लैटिस पता होना चाहिए आपको, चैन एंटी चैन पता होना चाहिए सब। और नेक्स्ट है हमारा दोस्तों इसके बाद अगर मैं बात करूं काउंटिंग, काउंटिंग के अंदर अगर मैं बात करूं तो काउंटिंग के अंदर आपको क्या फोकस करना चाहिए दोस्तों। काउंटिंग के अंदर सबसे पहले जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है इंक्लूजन एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, ये तो होना ही चाहिए। इंक्लूजन एंड एक्सक्लूजन प्रिंसिपल के बाद पिजन होल प्रिंसिपल के बारे में आपको पता होना चाहिए। और दोस्तों इसके बाद रिकरेंस रिलेशन, ठीक है, मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें क्वेश्चंस भी आपको बताऊंगा। अभी तो जस्ट मैं यहाँ पे MOST IMPORTANT QUESTIONS, मतलब आपको ना हर मतलब ये जो मैं टॉपिक्स दे रहा हूँ इसके दो दो क्वेश्चन सॉल्व करने। नेक्स्ट एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं वो भी क्वेश्चंस कवर कराऊंगा। और अगर आप मेरे एप्लीकेशन से पढ़ रहे हो तो जितना मैंने उसके अंदर कराया बस उतना इनफ है, उससे ज़्यादा आपको करने की जरूरत नहीं है। अगर टाइम बच रहा है तो कर लो, पर नहीं है टाइम तो कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट है दोस्तों अल्जेब्रिक स्ट्रक्चर्स, जिसके अंदर हमें कौन से टॉपिक पे फोकस करना चाहिए दोस्तों। जो हमारा टॉपिक है अल्जेब्रिक स्ट्रक्चर में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर दोस्तों अगर आप दो टॉपिक कवर कर ले रहे हो तो आपका काम ना, अगर आप ये दो टॉपिक इसके अंदर कवर कर ले रहे हो तो आपका काम लगभग कवर हो जाएगा। इसमें आपका, अ, सेमी ग्रुप, मोनोइड्स, अ, सब कुछ इसमें कवर हो जाएगा। तो ये सब आपको बहुत ही, इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने सॉल्व कराया है, वो आपको अच्छे से कवर करना है। अगर आप यूट्यूब से कर रहे हो तो ये भी चलेगा। एंड दोस्तों इसके बाद आपको थोड़ा बहुत नॉलेज रिंग के बारे में होना चाहिए, रिंग, रिंग के बारे में होना चाहिए। और साथ में दोस्तों इसके बाद अगर मैं बात करूं तो इसमें आइसोमॉर्फिज्म का जो टॉपिक है उसके बारे में भी थोड़ा हाई आइसोमॉर्फिज्म, होमोमॉर्फिज्म, ये सब डेफिनेशन टाइप पे पता होना चाहिए। साइक्लिक ग्रुप, ये सब ग्रुप, ये सब डेफिनेशंस आपको पता होना चाहिए। और नेक्स्ट वन graph theory, देखो graph theory में अ, अगर मेरा सजेशन लेना चाहोगे तो आपको क्या कवर करना चाहिए पता है? आइसोमॉर्फिज्म सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और दोस्तों इसके साथ आपको यूलर्स, यूलेरियन और हैमिल्टोनियन ग्राफ, और साथ में दोस्तों इसके बाद प्लेनर ग्राफ। तो अगर आप इतने टॉपिक्स को अगर आप कवर करते हो जितना मैंने आपको प्रोवाइड किया है, इतनी चीजें अगर आप कवर कर ले रहे हो तो बहुत अच्छे से आपका पूरा का पूरा पार्ट डन हो जाएगा। और प्लीज आज से आप लगो, रोज आप ट्राई करो कि दो से तीन टॉपिक्स कवर करने के लिए। और आप अराउंड, क्योंकि आप जैसे ही बारह तारीख को मैथ्स का पेपर दोगे उसके बाद आपके पास टाइम नहीं है, तो मेरे हिसाब से आपको अभी से अगर आप ये सब्जेक्ट नहीं करोगे तो एक दिन में बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाओगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।